हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सिविलGyan में। सपनों की इस उड़ान में स्वागत है आपका सिविलGyan में। तो जो भी लोग हमारे दोस्त SSC JE 2023 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनको मैं बताना चाह बता देना चाहता हूँ कि एसएससी का जो नया कैलेंडर जारी हुआ था उसमें ये कह दिया गया था कि आपका Notification इतने तारीख को आ जाएगा और इतने से इतने दिन तक आपको फॉर्म भरने की डेट रहेगी। और अभी आपको कुछ एडिशनल जानकारी यहाँ पर देखने को मिलेगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सबसे पहली बात हम लोग बात करते हैं कि SSC JE जो आपका 2023 है इसमें जो किस तरीके से आपका पेपर पैटर्न होता है, जो भी लोग इस बार एग्ज़ाम देने वाले हैं पहली बार, उनके लिए मैं बताना चाहता हूँ कि आपका जो पेपर का कंडक्ट होता है, जो आपका पेपर का तरीका होता है, ये कुछ इस तरीके से आपका बटा होता है कि जैसे हम बात करते हैं S S C, SSC JE 2023 की, तो ये आपका जो पेपर का पैटर्न होता है, यहाँ पे आपको दो चीज़ें देखने को मिलती है। आपका paper one C B T one होता है, ठीक है। सी बी टी वन के बाद इसमें सी बी टी टू भी होता है, ठीक है, ठीक है। तो सी बी टी वन जो आपका पेपर का पैटर्न होता है, जो लोग नहीं जानते वो जान लीजिए कि इसमें दो सौ, 200 मार्क का ये आपका पेपर होता है और आपको निगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड की होती है, जिसमें से जो क्वेश्चन का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे जो आपको देखने को मिलता है भाई, वो आपका 100 क्वेश्चन आपको टेक्निकल से देखने को मिलता है और 15 क्वेश्चन आपका जो होता है वो रीजनिंग का होता है और 15 क्वेश्चन आपका जो आपका होता है वो जी के जी एस का होता है। अब इस जी के जी एस में बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो एक बार बता देता हूँ। ओवरव्यू की हिस्ट्री रहता है आपका, पॉलिटी हो गया, ज्योग्राफी कुछ क्वेश्चन, कुछ आपकी इकोनॉमी, कुछ आपका करंट अफेयर इशू या स्पोर्ट्स से क्वेश्चन रिलेटेड संबंधित होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले आपको अगर SSC JE 2023 की आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको जो है इस सी बी टी वन के लिए तैयार होना चाहिए। सी बी टी वन में जो आपका मैक्सिमम टारगेट होना चाहिए वो कम से कम 130 प्लस आपका होना चाहिए। आप किस भी कैटेगरी से हो, डजेंट मैटर, अगर आप you are से हो या आप ओ बी सी से हो या आप एस सी एस टी से हो, इतना तो आपका टारगेट होना चाहिए। एस सी एस टी हो या आपका ई डब्ल्यू एस हो, तो आप अगर 130 प्लस का टारगेट लेकर चलोगे तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हम प्री में आराम से क्वालिफाइड हो जाएंगे, कोई भी बेझिझक नहीं, अगर आपका नंबर 130 प्लस रहेगा तो, ठीक है। इतना टारगेट आपको लेकर चलना पड़ेगा, ठीक है। सी बी टी वन डजेंट एक क्वालिफाइंग नेचर का होता है, मतलब आपको क्वालिफाइंग मतलब जो होता है वो कट ऑफ के बेस पे क्वालिफाइंग नेचर का होता है कि अगर आप कट ऑफ क्वालिफाई करें तभी आप क्वालिफाई माने जाएंगे। ऐसा नहीं होता कि आप इतने परसेंट ले आओ आप क्वालिफाई हो जाओ, नहीं। यहाँ पे जो बच्चे प्री में क्वालिफाइड होते हैं उनके बाद उनका मेंस एग्जाम होता है, वही लोग मेंस लिखते हैं। सी बी टी टू आपका एग्जाम होता है। सी बी टी टू में जो आपका जो पेपर का पैटर्न यहाँ पे, यहाँ पे जो पेपर का पैटर्न होता है वहाँ पे आपको देखने को मिलता है 300 मार्क का ये आपका पेपर का पैटर्न होता है, जिसमें से आपको वहाँ पे 2 घंटे का टाइम मिलता है, 2 आवर्स का, और आपको कैलकुलेटर को भी अलाउ यहाँ पे किया जाता है, जिसमें यहाँ पे देखने को ये मिलता है कि आपको एक कॉपी प्रॉपर तरीके से आपको वहाँ पे क्वेश्चन सेगमेंट दिखाए जाते हैं, पूरा तरीके से होता है। यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको छः खंड होते हैं। अगर हिंदी में बोलें तो छः खंड आपको होते हैं। किन्हीं पाँच खंडों को आपको उत्तर देना होता है और प्रत्येक खंड जो आपका होता है वो आपका साठ मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो साठ गुणे अगर पाँच करोगे तो लगभग ये आपको निकल के आता है थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड में आपका जो है यहाँ पे नंबर बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो टारगेट होना चाहिए वो लगभग 180 प्लस लोगों को टारगेट होना चाहिए, जो कि ये मेंस के लिए होता है, ठीक है। तो ये आपका प्री इस तरह होता है, आपका मेंस इस तरीके से होता है। अब बहुत से लोग को दिक्कत यहाँ पे रहती है कि भाई हम प्री की तैयारी करें या मेंस की। तो अगर आप पहली बार तैयारी कर रहे हो, मतलब इससे पहले आपने कभी नहीं किया, सबसे पहले आप जो फोकस्ड रहो अपने प्री पर रहो, क्योंकि अगर आपका प्री नहीं क्लियर होगा तो आप जो है मेंस में कैसे जा पाओ। सबसे पहले प्री, और जो लोग एक से या दूसरी बार जो सेकंड टाइम जान देने जा रहे हैं तो उनको तो लगभग फ्री का एक मोटा मोटा आइडिया हो ही गया होगा। तो वो साथ ही साथ में मेंस का भी प्रीवियस ईयर पैटर्न लेके चले कि हाँ क्या चीज़ें हमारे सॉइल में, जैसे आपने सॉइल मैकेनिक्स की चीज़ें पढ़ ली, रिवाइज कर ली, तो आप ये देखो कि सॉइल में कौन से क्वेश्चन मेंस में बने हुए हैं, या आपके जो आरसीसी है वहाँ से क्वेश्चन क्या पूछा गया, स्टील से क्वेश्चन कौन सा पूछा, उस पर आप डेली डेली ना हो सके तो वीकली तो उसको एक बार देखते चलो, ताकि एक आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लगता रहे। क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ यहाँ पर एक बात स्ट्रिक्टली तौर पे कि जब भी आपका जो प्री एग्ज़ाम होता है, प्री एग्ज़ाम के बाद जो इसके मार्क्स जो आपको आते हैं वो उसके बाद जो मेंस के लिए जो टाइम मिलता है लगभग तीन महीने का टाइम होता है। पर ये तीन महीने का टाइम उनके लिए होता है जो प्री के एग्ज़ाम के तुरंत बाद मेंस में लग जाते हैं। जो लोग रिजल्ट का इंतज़ार करते हैं, रिजल्ट आएगा तब एग्ज़ाम देंगे, तो उनके लिए मैक्सिमम बीस दिन ही मिलता है, ठीक है। अगर आप इस बार 26 फरवरी को लोगों का एग्ज़ाम था तो यहाँ पे जो है लगभग 25 जनवरी या 26 जनवरी के आसपास कह लीजिए, 27-28 जनवरी के आसपास रिजल्ट आया था कि आप लोग प्री में क्वालिफाइड हो, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना कि जो अगर रिजल्ट का इंतज़ार करेंगे उसके बाद तैयारी करना स्टार्ट करेंगे तो उनके पास 20 से बाईस दिन का टाइम होता है, ठीक है। और जो लोग रिजल्ट देने के तुरंत बाद, मतलब प्री देने के तुरंत बाद ही लग जाता है या आंसर की देखने के बाद उनको प्रॉब्लम पड़ जाता है कि हमको तैयारी करनी चाहिए, तो वो लोग अपना तैयारी शुरू कर देते हैं। तो अगर आपके नंबर प्री में 130 प्लस अगर आ जाएँ तो आप तुरंत ही मेंस की तैयारी शुरू करो, तब आपको तीन महीने का टाइम मिलेगा, ठीक है। अदरवाइज़ आपके पास वक्त नहीं होगा, बहुत ही कम समय आपको मिलेगा, तो आप अपनी मेंस की तैयारी नहीं कर पाओगे। तो ये होता है पेपर का पैटर्न। अब बात कर लेते हैं जो इसका Notification आपको देखने को मिलेगा। ये आपका Notification यहाँ पे ये जूनियर इंजीनियर सिविल की अगर, अगर आप यहाँ देखोगे तो यहाँ पे दे भी रखा है कि जूनियर इंजीनियर जो सिविल का आपका मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल क्वांटिटी सर्वेइंग 2023 में जो वैकेंसी पेपर वन आपका होगा 26 जुलाई को इसका Notification रिलीज़ हो जाएगा, ठीक है। 26 जुलाई का इसका डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट जो आपका होगा वो आपको आ जाएगा। क्लोजिंग डेट इसकी जो होगी वो आपकी 16 अगस्त 2023 होगी। अक्टूबर टेंटेटिव ये डेट है, अक्टूबर 2023 में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो आप मान लीजिए अगर अभी आपके पास अप्रैल चल रहा है, ये मई का महीना, जून का और आपका जुलाई का, फिर आपका ये अगस्त का, फिर आपका सितंबर, और फिर आपका अक्टूबर अक्टूबर में मान लो एग्जाम ही पड़ जाएगा, तो मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, टोटल आपके पास फाइव मंथ हैं आपको इस एग्ज़ाम को टारगेट करने के लिए। तो आप अभी से लग जाइए इस एग्ज़ाम के लिए। SSC JE 2023 अगर आपका भी अगर गोल रहा है कि हमको एस एस सी दो हज़ार तेईस में या जे ई में वैकेंसी जो हमारी सेंट्रल लेवल की होती है, अगर आपका उसमें सपना रहा है तो आप उसके लिए पाँच महीने लगातार लग जाइए और अच्छे से इस मौके को <clears throat> बुन दीजिए। तो यहाँ पे देखना है कि किस तरीके से आपको तैयारी करना है, क्या चीज़ें आपको रहने वाली। अगर आपको कोई समस्या हो तो ऑफलाइन कमेंट करके हमसे जानकारी ले सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बता दें Notification कब आपका आएगा, एस एस सी एग्जाम कब तक होगा, ये भी आपको मैंने बता दिया अक्टूबर में हो जाएगा। प्री के बाद जो आपका मेंस के लिए जो टाइम मिलता है वो तो लगभग दो से तीन महीने का टाइम मिलता है, पर उनके लिए जो प्री के एग्जाम के बाद आंसर की के बेस पर अपनी तैयारी शुरू कर देते हैं। अगर आप रिजल्ट का इंतज़ार करते हैं उसके बाद अपनी तैयारी को करते हैं तो वहाँ पे आपको बीस से पच्चीस दिन ही देखने को मिलता है। तो जानकारी इतनी थी आपको बताना था। तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत।